हलो और वेलकम टू मॉम्स डायरीज आज मैंने ओट्स कस्टर्ड बनाया है आप इसे शुगर फ्री भी बना सकते हो और ये बहुत ही टेस्टी लगता है तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच ओट्स लिए हैं इसे थोड़ा रोस्ट करके लें मैं हमेशा क्वाइकर के ही ओट्स यूज़ करती हूँ अब इसमें एक कप दूट डाले और पाच मिनिट तक पकाएं मैंने यहाँ दो चम्मच वैनिला कस्टड पाउडर लिया है इसमें थोड़ा दूट डाले और अच्छे से मिक्स करके ले और ओट्स में मिक्स करें मैं यहाँ दो चम्मच शक्कर डाल रही हूँ लेकिन मैं इसे शुगर फ्री भी बनाती हूँ शुगर फ्री बनाने के लिए आप यह मिक्सर थंड़ा होने के बाद शेहद मिक्स करें और यह शेहद के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है अब ये रेडी है इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद फ्रीज में रखे तो हमारा ओट्स कस्टर्ड फ्रीज में अच्छे से ठंडा हो चुका है इसे सर्व करने के लिए मैंने कुछ ग्रेप्स और स्ट्रॉबेरी ली है आप आपकी चोईस के एकॉर्डिंग फ्रूट्स ले सकते हैं तो आप इस हल्दी कस्टर्ड को जरूर बनाएं ये बहुत ही टेस्टी लगता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मॉम्स डायरेज को सब्सक्राइब करें थैंक यू